Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम लोग करेंगे question answer chapter ten water pollution. Okay, और आज के इस वीडियो लेसन में हम लोग देखेंगे fill in the blanks, true false, MCQ, short answer type questions और long answer type questions. Okay, और इस चैप्टर के और भी जो वीडियोज हैं उसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे, आप तो फिर आप आई बटन को टाइप कीजिए, वहाँ से भी आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा। ओके, तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं फर्स्ट जो कि है फिल इन द ब्लैंक से। और यहाँ पे हम देख रहे हैं ना, फर्स्ट क्वेश्चन कहा गया है is the purest form of water. तो वाटर का प्योरेस्ट फॉर्म क्या होगा ये हम लोग को बताना है। तो हम लोग जानते हैं वाटर का प्योरेस्ट फॉर्म होता है रेन वाटर। ओके, सेकेंड है water containing impurities is called. वैसा वाटर जिसमें अशुद्धियाँ होती है, इम्प्योरिटीज़ कहने का मतलब क्या होना, जिसमें अशुद्धि हो, उसको हम लोग कहते हैं पॉल्यूटेड वाटर। ओके, फिर आता है हमारे पास केमिकल फर्टिलाइजर्स, आ, इसके बाद ब्लैंक है used by farmers can cause water pollution. तो फार्मर्स कौन से केमिकल्स का यूज करते हैं जिसके कारण water pollution होता है? तो पहला तो है ये फर्टिलाइजर और दूसरा अपना हो जाएगा पेस्टिसाइड्स। ओके, तो हम लोग यहाँ क्या फिल करेंगे, पेस्टिसाइड्स। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर फोर। यहाँ पे कहता है ड्रिंकिंग, है ना, ड्रिंकिंग, आ, फिर ब्लैंक दिया हुआ है अपना, और कह रहा है water can cause diseases like diarrhoea and jaundice. तो किस तरह के वाटर को अगर हम लोग लेते हैं, ड्रिंक करेंगे तो इस तरह के डिजीज होंगे। तो यहाँ हम लोग जानते हैं आएगा polluted water. Okay, polluted water अगर हम लोग ड्रिंक करेंगे तो हम लोगों को क्या होगा, डायरिया, जॉन्डिस, टाइफॉइड, इस तरह के कुछ डिजीज होते हैं। ओके, फिर हमारे पास लास्ट होगा फिर इन द ब्लैंक्स का, आ, यहाँ पे ब्लैंक है, कहता है and agriculture wastage increase the growth of micro organism in water. तो हम लोग यहाँ पे क्या फिल करेंगे, industrial and agriculture wastage. Okay, तो जो इंडस्ट्री से जो वेस्ट होता है और एग्रीकल्चर वेस्ट होता है उसके कारण क्या हो रहा है ना, माइक्रो ऑर्गेनिज्म ग्रो करता है, कहाँ पे, वाटर में। तो fill in the blanks complete हो गया। हम लोग देखेंगे नेक्स्ट ट्रू फॉल्स की ओर। ओके, तो फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है, river water is the purest form of water. क्या रिवर वाटर जो है वो वाटर का प्योरेस्ट फॉर्म है, ये हम लोग को बताना है। ट्रू या फॉल्स? नहीं, तो ये फॉल्स होगा। ये स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। सेकेंड हम देखेंगे, कहता है polluted water may contain germs, smoke, dust. Okay, ये सब रहेंगे जी, ट्रू है, तो हम लोग क्या कर लेंगे, ट्रू। इसके बाद हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। कहता है throwing domestic waste in rivers causes water pollution. Yes, अगर डोमेस्टिक वेस्ट को हम लोग रिवर में डालते हैं तो क्या होगा, वाटर का पॉल्यूशन होता है।
चलिए फोर्थ क्वेश्चन देखेंगे। Increased growth of micro organism in water increases the amount of oxygen for aquatic animals. क्या अगर माइक्रो ऑर्गेनिज्म का ग्रोथ बढ़ जाता है, increase growth of micro organism, micro organism का ग्रोथ अगर बढ़ जाता है तो क्या ऑक्सीजन का अमाउंट भी बढ़ जाएगा? नहीं, ऑक्सीजन का अमाउंट घट जाएगा। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे? फॉल्स। लास्ट देखते हैं हम लोग, use of chemical fertilizers help in preventing water pollution. क्या हम केमिकल फर्टिलाइजर का यूज करेंगे तो उसे आ, जो वाटर है वो water pollution रुक जाएगा? प्रिवेंटिंग water pollution मतलब water pollution रुक जाएगा? नहीं, हम लोग फर्टिलाइजर यूज करेंगे तो water pollution नहीं रुकेगा। ओके, तो ये फॉल्स हो गया। तो यहाँ पे हम लोगों ने क्या देख लिया कि केवल सेकेंड और थर्ड का स्टेटमेंट जो है वो क्या है ना, ट्रू है, और बाद बाकी सब के सब क्या है ना, फॉल्स है। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखेंगे। अब ये हमारे पास आ गया एमसीक्यू। ओके, तो यहाँ पे हमारे पास फोर ऑप्शंस दिए हुए हैं, किसी एक ऑप्शन को हम लोगों को क्या करना है, सेलेक्ट करना है जो कि करेक्ट होगा। तो पहले हम देखेंगे a disease that may be caused by drinking polluted water. तो पॉल्यूटेड वाटर को लेने से कौन सा डिजीज होता है? मलेरिया नहीं, इसको आप कैंसिल कर दीजिए। कफ ये भी नहीं होगा। डेंगू, डेंगू नहीं होगा। करेक्ट आंसर क्या होगा अपना? कोलेरा। ओके, तो कोलेरा को आप टिक कर लीजिए। सेकेंड हमारे पास है आ, ये polluted water, polluted water should not be used for irrigation because, जो पॉल्यूटेड वाटर है उसका यूज नहीं होना चाहिए किसके लिए? सिंचाई के लिए। क्यों नहीं होना चाहिए, क्या कारण से नहीं करेंगे? तो देखिए पहला है it can harm aquatic animals. ये तो पॉल्यूटेड वाटर तो एक्वेटिक एनिमल को हार्म करेगा ही, लेकिन यहाँ पे इरिगेशन की बात किया गया है। किसकी बात किया गया है? इरिगेशन का। तो अभी ना ये ऑप्शन करेक्ट नहीं होगा। इट पॉल्यूट्स रिवर वाटर, ये भी ऑप्शन करेक्ट नहीं होगा। It reduces the fertility of soil, yes this one is the correct option. Okay, और लास्ट क्या है, it increases the production of crop, नहीं ये भी गलत हो जाएगा। तो ये हमारे पास टिक द करेक्ट आंसर का फर्स्ट और सेकंड हो गया। चलिए हम लोग बढ़ेंगे थर्ड क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्ड हमारे पास है, कहता है oil spills in the sea are harmful because they, है ना, ये जो ऑयल स्पिल्स है आ, वो क्यों हार्मफुल है, क्या कारण से हार्मफुल है, ओके, ये हम लोग को बताने हैं। तो इसमें हम देखेंगे पहला option decrease the level of water in sea, नहीं ये अपना करेक्ट ऑप्शन नहीं, आप इसको क्रॉस कर दीजिए।
Infect the aquatic plants, okay, नहीं, ये भी नहीं होगा। नेक्स्ट देखिए, increase the growth of micro organism in water, ये भी ऑप्शन करेक्ट नहीं होगा। तो करेक्ट ऑप्शन अपना यहाँ पे होगा डी नंबर का। ओके, ये क्या है ना, cut off the supply of oxygen for aquatic animals. जो एक्वेटिक एनिमल्स हैं उसके लिए ऑक्सीजन के सप्लाई को क्या करता है, रोक देता है, है ना। कट ऑफ कर देना मतलब क्या करना, रोक देना, उसको ऑक्सीजन नहीं मिल पा रहा होता है, किसको, एक्वेटिक एनिमल्स को। ओके, नेक्स्ट हमारे पास होगा pollution of river water may be reduced if. Reduced मतलब कम करना, है ना, रिड्यूस्ड मतलब क्या हो रहा है ना, कम करना। तो pollution of river water, river water को हम जो पॉल्यूट हो, पॉल्यूट हो रहा है उसको हम कम कैसे कर सकते हैं, ये हम लोगों से क्वेश्चन कहा गया है। हम लोग आइए ऑप्शंस को एक एक करके चेक करते हैं। तो फर्स्ट ऑप्शन है हम देख रहे हैं, कहता है chemical fertilizers are used for increasing production of crops. तो केमिकल फर्टिलाइजर्स का यूज हो रहा है, क्या इससे रिवर वाटर का पॉल्यूशन कम हो जाएगा? नहीं होगा। तो इस ऑप्शन को आप क्या कीजिए, क्रॉस कर दीजिए, ये करेक्ट नहीं हो सकता। Farmers use sprinklers for irrigating their fields, क्या फार्मर्स स्प्रिंकलर्स यूज करेंगे तो उससे रिवर वाटर का पॉल्यूशन कम होगा? नहीं, ये नहीं होगा। क्योंकि रिवर वाटर की बात की गई है तो आप इसको भी क्रॉस कर लीजिए। Water is allowed to stagnate around the river bank, नहीं, ये भी करेक्ट नहीं है। तो अभी करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, D number. People do not throw, do not wash clothes और bath their cattle in river, ये अपना करेक्ट आंसर होगा, है ना। रिवर वाटर के पॉल्यूशन को हम लोग कैसे कम कर सकते हैं, ये क्वेश्चन था। ओके, चलिए तो यहाँ पर हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया फोर्थ नंबर। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन है, name any two materials which can make rain water impure. जो बारिश की पानी है वो कैसे इम्प्योर हो जाता है, है ना, उस तरह के दो मटेरियल्स के नेम बताने हैं जो रेन वाटर को क्या करता है ना, इम्प्योर कर देता है। ओके, तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे harmful gases, harmful gases and dust particles. ये क्या करते हैं ना, रेन वाटर को पॉल्यूट कर देते हैं, यानी इम्प्योर कर देते हैं। ओके, सेकेंड क्वेश्चन की बात करते हैं, कहते हैं name any two human activities which can cause water pollution. Water pollution होता है और ये कैसे हो रहा है? तो ह्यूमन एक्टिविटीज़ से हो रहा है। तो ह्यूमन एक्टिविटीज़ कौन से हैं वो हमको बताने हैं। ओके, तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे people wash clothes and bath in river, है ना। जो पीपल है वो क्लॉथेस को वॉश करते हैं और रिवर में बात करते हैं, इसके कारण से वाटर पॉल्यूट हो रहा है। दूसरा, throwing domestic wastage, throwing domestic wastage waste in river. तो जो डोमेस्टिक वेस्ट है उसको रिवर में थ्रो करने से भी रिवर वाटर क्या होता है, पॉल्यूट होता है। ये ह्यूमन एक्टिविटीज़ है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड, और ये है which two pollutants are often dumped by the factories into the rivers. Okay, factories जो है ना वो कौन-कौन से पॉल्यूटेंट को डंप कर देते हैं, किसमें, रिवर में। तो इसका हम लोग आंसर लिखेंगे waste materials. Okay, waste materials and harmful chemicals. ये जो दो मटेरियल हैं वो कहाँ से कौन डंप करता है, तो फैक्ट्रीज, किसमें, रिवर्स में, और इस तरह से रिवर वाटर पॉल्यूट होता है। फोर्थ क्वेश्चन है हमारे पास, name any two diseases that may be caused by drinking polluted water. दो ऐसे डिजीज के नाम लिखने हैं जो पॉल्यूटेड वाटर को ड्रिंक करने से होता है। ओके, तो इसमें हम लिखेंगे टाइफॉइड, डायरिया। आप कुछ और भी लिख सकते हैं, जैसे जॉन्डिस भी लिख सकते हैं, ओके, कोलेरा भी लिख सकते हैं। तो इसमें ये आपके ऊपर है कि आप कौन सा डिजीज का नाम लिखेंगे। नेक्स्ट हम देखेंगे फिफ्थ नंबर क्वेश्चन, और ये हमारे पास है, कहता है write the names of two types of material used by farmers to increase the production of crops. Farmers अपने फसल की उपज को बढ़ाने के लिए जो मटेरियल्स यूज करते हैं उस तरह के दो मटेरियल्स को हम लोग को बताने हैं। ओके, फार्मर्स कौन से मटेरियल का यूज करते हैं ताकि उसका फसल ज़्यादा ज़्यादा मिले, तो इसमें हम लोग लिखेंगे केमिकल फर्टिलाइजर्स, केमिकल फर्टिलाइजर्स और दूसरा है पेस्टिसाइड्स। ओके, फर्टिलाइजर्स क्या होता है ना, तो फसल के उपज को बढ़ा देता है, और पेस्टिसाइड्स जो जर्म्स हैं उसको किल करता है। ओके, नेक्स्ट यहाँ पे हम लोग कंप्लीट कर लिए हैं शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस। अब हम लोग देखेंगे लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस को। तो लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन ये ई टाइप का है, और इसमें हम देख रहे हैं कितने क्वेश्चन हैं, टोटल फाइव क्वेश्चन है। ओके, तो एक एक करके सारे क्वेश्चंस का हम लोग आंसर करेंगे। आइए फर्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, कहता है okay, how do waste from factories and fields affect the aquatic animals. तो एक्वेटिक एनिमल्स किसको कहते हैं, वैसे एनिमल्स जो पानी में रहते हैं उसको हम लोग एक्वेटिक एनिमल्स कहते हैं। ओके, तो एक्वेटिक एनिमल्स को कैसे अफेक्ट करता है, यानी प्रभावित करता है कौन, तो फैक्ट्रीज का वेस्ट। ओके, तो हम लोग आइए हम यहाँ पे आंसर करेंगे, आ, लिखेंगे Waste from factories increase the growth of micro organism in water. Water में ना माइक्रो ऑर्गेनिज्म के ग्रोथ को बढ़ा देता है। कौन? तो फैक्ट्री का waste. Okay, this reduces the supply of oxygen for the aquatic animals. अब माइक्रो ऑर्गेनिज्म की मात्रा अगर बढ़ जाती है तो जो एक्वेटिक एनिमल्स हैं उसके लिए ना ऑक्सीजन की मात्रा घट जाएगी, है ना, ये इसका प्रभाव हो रहा है। दूसरा, how can polluted water affect the crops. जो क्रॉप्स हैं उसको किस तरह से प्रभावित करता है कौन? पॉल्यूटेड वाटर। तो आइए इसका भी आंसर हम लोग करेंगे। इसका हम लोग लिखेंगे when polluted water, when polluted water is used for irrigation the fertility of soil gets reduced and crops can get damaged. Soil की जो फर्टिलिटी है यानी उपजाऊ क्षमता वो कम हो जाएगी और जो क्रॉप्स हैं वो भी डैमेज हो जाएगा। ये इसका क्या हुआ ना, अफेक्ट हो गया। चलिए सेकंड क्वेश्चन हो गया। थर्ड क्वेश्चन देखेंगे। कहता है why are oil spills harmful for marine life. Marine life मतलब, आ, जो एक्वेटिक एनिमल जिसको समुद्र में जो रहते हैं, आ, एनिमल्स, उसको हम लोग मरीन लाइफ कहेंगे या प्लांट्स को। तो वो कैसे अफेक्टेड होते हैं ऑयल स्पिल से, जो ऑयल लीक करता है। ओके, तो अभी ना हम लोग यहाँ पे लिखेंगे answer, oil spills, uh, form a cover on the surface of water. जो ऑयल स्पिल्स हैं वो क्या करता है, कवर बना लेता है, किसके ऊपर, सरफेस ऑफ वाटर, वाटर के सरफेस के ऊपर। अभी इससे क्या होगा, this cuts off the supply of oxygen to the animals living under water. Okay, animals जो अंडर वाटर रहते हैं उसके लिए ऑक्सीजन की सप्लाई को क्या करता है ना, वो रोक देता है, है ना, कट्स ऑफ मतलब रोक देना। अब इससे क्या होगा, उसको प्रॉब्लम होगा, ऑक्सीजन अगर नहीं मिलेगा तो उसका लाइफ संकट में आ जाएगा। ओके, ये इसका हार्मफुल इफेक्ट था कि इसका ऑयल स्पिल्स का। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। हम लोगों से कहा गया है state any four effects of water pollution. Water pollution के फोर इफेक्ट्स को बताने हैं, क्या क्या हो सकते हैं। तो आइए हम लोग इसका आंसर देखेंगे। फोर इफेक्ट्स लिखने हम लोग शॉर्ट में लिखेंगे। तो पहला, poisonous chemicals from factories kill marine animals. Okay, factory से जो पॉइजनस केमिकल्स आता है वो मरीन एनिमल्स को क्या करता है ना, मार देता है। दूसरा लिखेंगे ड्रिंकिंग पॉल्यूटेड वाटर। अगर पॉल्यूटेड वाटर हम लोग ड्रिंक करते हैं तो क्या होता है ना, डिजीज होता है, जैसे डायरिया हो गया, कोलेरा हो गया, जॉन्डिस, आप कुछ और भी लिख सकते हैं यहाँ पे।
तीसरा लिखेंगे polluted water reduces the fertility of soil, soil की उपजाऊ क्षमता को कम कर देता है कौन? पॉल्यूटेड वाटर। और आगे है aquatic plants get infected by polluted water, polluted water के कारण जो एक्वेटिक प्लांट्स हैं वो भी इन्फेक्टेड हो जाते हैं, माने उसको भी प्रॉब्लम होता है। ओके, लास्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे और यहाँ पे वीडियो को कर लेंगे स्टॉप। तो लास्ट क्वेश्चन है state four या ways of reducing water pollution. Water pollution को हम लोग कैसे कम कर सकते हैं, इसके हम लोगों को कितने तरीके बताने हैं? फोर वेज। फोर वेज में फोर तरीके बताने हैं। ओके, आइए हम लोग लिखेंगे पहले यहाँ फर्स्ट में waste from factories should not be allowed to flow into rivers directly. जो भी फैक्ट्रीज की वेस्ट है ना उसको हम लोग डायरेक्ट रिवर में फ्लो ना करने दें, ये हमारा पहला स्टेप होगा, इससे अपना water pollution कम हो सकता है। दूसरा, people should not wash cloth is rivers, है ना, नदी तालाब में जो पीपल्स हैं उसको कपड़ा वॉश नहीं करना चाहिए और न ही वहाँ पे अपने केटल्स को भी नहाना चाहिए। ओके, केटल्स को भी नहीं लाना, नहलाना है, ये कुछ टेक्निक होगी। दूसरा हमारे पास होगा थर्ड देखिए, वाटर फ्रॉम ड्रेन्स और sewage should not be allowed to enter into wells और रिवर्स। जो सीवेज है ना आ, और ड्रेन्स है उसका वाटर जो है ना हम लोग डायरेक्ट कहाँ पे वेल्स और रिवर में फ्लो ना करने दें, इससे भी water pollution मेरा कम होगा। और use of chemical fertilizers should be minimize, minimize करने का मतलब कम कर देना, तो केमिकल फर्टिलाइजर्स का यूज कम से कम करें, ज़्यादा इस्तेमाल उसका ना करें। ओके, इससे भी अपना water pollution क्या होगा, कम होगा। तो आज के इस वीडियो में ना हम लोग सारे क्वेश्चन आंसर को कर लिए chapter 10 का। So I hope this video lesson is helpful for you. So like this video and share with others and do some comments. Also do subscribe my YouTube channel and hit the bell icon for upcoming videos. Thanks for watching. Have a glorious day ahead. तो अभी ना हम लोग अब देखेंगे शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस को, चूँकि ये अपना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। तो अभी हम लोग देखेंगे शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस को, चूँकि यहाँ पे एमसीक्यू अपना कंप्लीट हो गया है। और यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं ना शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस में टोटल कितने क्वेश्चंस हैं, टोटल फाइव क्वेश्चंस हैं। ओके, इसका आंसर हम लोग को ब्रीफ में करना है, तो आइए हम लोग इसका आंसर करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे हमारे पास है।